नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है NARESH KUMAR और स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel EduFact Learning में। तो दोस्तों, इस सीरीज़ की लास्ट वीडियो में हमने PIAGET THEORY का जो जनरल इंट्रोडक्शन है वो लिया था। आज इस वीडियो के अंदर हम PIAGET THEORY OF COGNITIVE DEVELOPMENT की जो फर्स्ट स्टेज है वो है sensory motor stage, जो कि जन्म से लेके दो साल तक के बीच में होती है। उस स्टेज के बारे में स्पेसिफिकली बात करेंगे और हम यह भी देखेंगे कि कौन-कौन से क्वेश्चंस इस स्टेज में से पूछे जा सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो पहले जानते हैं कि COGNITIVE DEVELOPMENT कैसे होता है, संज्ञानात्मक विकास किस तरीके से होता है। तो COGNITIVE DEVELOPMENT या संज्ञानात्मक विकास ये क्या है, it's a gradual process, okay, and orderly changes by which mental process become more complex and sophisticated. तो COGNITIVE DEVELOPMENT क्या है, ग्रेजुअल प्रोसेस है। ये क्या है, देखो जब हम पैदा होते हैं उस टाइम माइंड के अंदर क्या है, स्कीमाज होते हैं पियाजे के अनुसार। लेकिन जैसे जैसे वो बच्चा बड़ा होता जाता है उसकी मेंटल प्रोसेस और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होती चली जाती है। वह लैंग्वेज को लर्न कर लेता है, जैसे जैसे बड़ा होता है लैंग्वेज में इम्प्रूवमेंट आता है, उसका इंटेलिजेंस जो शोइंग है इंटेलिजेंस की उसमें इम्प्रूवमेंट आती है। देन वो रीजनिंग करने लगता है, प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी उसके अंदर आ जाती है, डिसीजन मेकिंग पावर उसकी बढ़ जाती है। तो होता क्या है, जैसे जैसे ये बच्चा बड़ा होता चला जाता है उसी तरीके से उसका क्या है, मेंटल डेवलपमेंट भी आगे की ओर बढ़ता है। तो जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था, मेंटल डेवलपमेंट का जो मेन है फंडामेंटल्स, उसको हम क्या कहते हैं, स्कीमाज कहते हैं। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है उसी तरीके से अपनी मेंटल स्ट्रक्चर के अंदर, अपनी कॉग्निटिव स्ट्रक्चर के अंदर, अपने संज्ञान के अंदर नए नए स्कीमाज को वो क्या है, ऐड करता है। तो आगे बात करते हैं हम, आ, ये जो COGNITIVE DEVELOPMENT के दो तरीके बताए थे पिछली वीडियो में, एसिमिलेशन एंड अकोमोडेशन। अगर इसके बारे में आपको डिटेल में जानना है तो मेरी पिछली वीडियो आप देख सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक डाल दूंगा। और जो लास्ट पॉइंट है, equilibration is the symbol of new stage, तो इसके बारे में भी इक्विलिब्रेशन डिसइक्विलिब्रेशन के बारे में आपको समझना है तो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है उस पर जाकर आप इसके बारे में समझ सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Stages of COGNITIVE DEVELOPMENT according to PIAGET. तो पियाजे ने क्या है, चार स्टेजेस बताई।
और पियाजे की थ्योरी को स्टेज थ्योरी भी कहा जाता है, क्योंकि पियाजे ने कहा कि स्टेजेस में ही बच्चे का COGNITIVE DEVELOPMENT होता है। हर एक बच्चा इन दी गई चार स्टेजेस से ही गुजरता है। और वो स्टेजेस क्या हैं? जो फर्स्ट यहाँ पर स्टेज है वो क्या है? The first stage is sensory motor stage. That is what? Sensory motor stage. Sensory motor stage means संवेदीय पेशी अवस्था, जो जीरो से लेके दो साल तक चलती है, जन्म से लेके दो साल तक चलती है। आगे आज हम इसी स्टेज के बारे में आ, क्या है वो डीपली और डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। सेकंड स्टेज दो से सात साल तक, और उसका नाम है प्री ऑपरेशनल, और हिंदी में बात करें तो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। नेक्स्ट स्टेज है यहाँ पर कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज, जो कि है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। और लास्ट है फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, ग्यारह से लेकर पंद्रह साल तक अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। ओके, तो हम आज की वीडियो में sensory motor stage को फोकस करेंगे और आगे आने वाली वीडियो में बाकी स्टेजेस को भी लेंगे और कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनको भी हम क्या है डिस्कस करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Let's know about the key concepts about schema. Schema के बारे में हमने पिछली वीडियो में भी जान लिया था, तो चलिए स्कीमा के बारे में थोड़ा और समझ लेते हैं। ये क्या है स्कीमा? हमारे माइंड के अंदर जो अपने आसपास के एनवायरनमेंट को जो रिप्रेजेंट करते हैं, तो वो जो चीज़ है स्कीमा की मदद से होती है। Okay, they are the cognitive structures. वो क्या है? संज्ञानात्मक संरचनाएँ हैं हमारे दिमाग में, जो चीज़ों के लिए हमारे दिमाग में बनती हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लो मैं क्रिसमस के बारे में सोचता हूँ, तो मेरे स्कीमा के अंदर जब भी मैं क्रिसमस को अपने माइंड में इमेजिन करता हूँ तो मेरे दिमाग में आते हैं क्रिसमस ट्रीज, ओके, प्रेजेंट्स, मतलब कोई गिफ्ट वगैरह आते हैं दिमाग में, और गिविंग, और money, green, red, gold, winter, क्योंकि विंटर के अंदर आता है, सेंटा क्लॉज, ये ये सारी चीज़ें, मतलब ये क्या है, स्कीमाज हैं, मेरा मेंटल रिप्रेजेंटेशन है। ओके, मानसिक रूप से मैं क्रिसमस के त्यौहार को कैसे मैं रिप्रेजेंट करता हूँ, वो क्या है, स्कीमा है। लेकिन हो सकता है किसी के माइंड में हो कि स्कीमा क्रिसमस के बारे में जीसस हो, उसका बर्थ हो, church, holiday, Christianity, etcetera etcetera. तो इस तरीके से हजारों लाखों करोड़ों स्कीमाज हमारे दिमाग में क्या है वो बिल्ड होते चले जाते हैं। लेकिन जन्म के समय पर सिर्फ चार स्कीमाज होते हैं अकॉर्डिंग टू पियाजे, लेकिन जैसे हम अठारह बीस साल के हो जाते हैं और सो ऑन अठारह बीस के बाद भी हम क्या है एडल्टहुड की स्टेज तक भी क्या है लाखों करोड़ों स्कीमाज को हम अपने दिमाग में जनरेट कर लेते हैं। तरह तरह की चीज़ों के लिए हमारे दिमाग में क्या है डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के स्कीमाज होते हैं। तो स्कीमा क्या है, it's a mental representation of the world. Okay, तो लेट्स मूव अहेड। तो चलिए बात कर लेते हैं sensory motor stage की, जो कि कहाँ से कहाँ तक चलती है, बर्थ से लेके दो साल तक। ओके, कहाँ से चलती है, बर्थ से लेके टू इयर्स तक। और जैसा कि मैंने बताया sensory motor stage क्या है, संवेदिक पेशीय अवस्था। जैसा कि नाम से स्पष्ट हो रहा है, यहाँ पे हमारे सेंस ऑर्गन्स और हमारी मोटर एक्टिविटीज़ या पेशीय गतिविधियाँ, ये दोनों गतिविधियाँ काम करती हैं जीरो से लेके दो साल तक। ओके, थोड़ा और इसको समझ लेते हैं। देखो, जब भी बच्चा पैदा होता है, पैदा होने के साथ में उसके पास सिर्फ दो चीज़ें होती हैं इस अपनी दुनिया से, अपने वर्ल्ड से इंटरेक्ट करने के लिए। और वो दो चीज़ें क्या हैं, उसके पास पहले बात तो सेंस ऑर्गन्स हैं। ओके, फाइव सेंस ऑर्गन्स होते हैं सभी के। तो सेंसरी एक्सपीरियंस है, जैसे वो देखता है, सुनता है, किसी चीज़ को टच करता है, फील करता है, स्मेल करता है, तो ये क्या हो गए, उसके सेंसेस हो गए। सेकंड उसकी क्या है, मोटर एक्टिविटीज़ है, अपने जैसे हाथ पैरों को हिलाता है, ओके, किसी चीज़ को पकड़ता है, टच करता है। तो दैट मीन्स बच्चे के पास सिर्फ दो चीज़ें हैं, एक सेंसरी एक्सपीरियंसेस है, दूसरा क्या है, मोटर एक्टिविटीज़ हैं। और कोई तीसरा तरीका नहीं है उसके पास अपने आसपास के एनवायरनमेंट से इंटरेक्ट करने का, अपने आसपास के वातावरण से अंतःक्रिया करने का। तो इसलिए इसी स्टेज को sensory motor stage के नाम से भी जाना जाता है। आ गई ना बात समझ में? तो इस स्टेज के अंदर होता क्या है, बच्चे के माइंड के अंदर ओनली फोर स्कीमाज होते हैं शुरुआती दिनों में। लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होता चला जाता है, एसिमिलेशन और अकोमोडेशन की प्रोसेस के द्वारा न्यू न्यू स्कीमाज अपने माइंड के अंदर क्या है ऐड करता चला जाता है, अपने कॉग्निटिव स्ट्रक्चर्स के अंदर नए स्कीमाज को वो ऐड करता चला जाता है, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में भी उसका एग्जाम्पल दिया था। और sensory motor stage के अंदर ही जीरो से लेके दो साल, मतलब जन्म से लेके दो साल के बीच में ही उसकी मेमोरी जनरेट हो जाती है। मेमोरी जनरेट मतलब क्या है, चीज़ों को याद रखना, ऑब्जेक्ट को परमानेंटली अपने दिमाग में बिठाना। ओके, देखो शुरुआती दिनों में क्या होता है, जो चीज़ बच्चे के आंखों के सामने है उसका तो अस्तित्व है, लेकिन जो चीज़ बच्चे के सामने नहीं है उसका कोई अस्तित्व नहीं है। वो मतलब which is out of sight and this is out of mind, जो उसकी नज़रों से दूर है वो क्या है, अस्तित्व से भी दूर है। ये इसका अर्थ है शुरुआती दिनों में। हम बाद के दिनों की यहाँ पे बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं क्या कि शुरुआती दिनों की। ये क्या है, ऑब्जेक्ट परमानेंस। तो ऑब्जेक्ट परमानेंस को बच्चा जन्म से लेके दो साल की स्टेज में उसको गेन कर लेता है, ये आपको ध्यान रखना है। फॉर एग्जाम्पल, चलिए एक एग्जाम्पल आपको दे लेता हूँ और अच्छी तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। जैसे मान लो बच्चा हो एक महीने, एक महीने का हो, मान लो एक महीने का बच्चा, मान लो आपने उसके सामने खिलौना रखा, जब तक खिलौना उसके आंखों के सामने है जब तक तो वो खिलौना है, और लेकिन आपने उस खिलौने को छिपा दिया तो छिपाने के बाद में वो खिलौना नहीं है। उसके अनुसार एक, एक महीने के बच्चे के अनुसार वो जो खिलौना है अब उसका अस्तित्व ख़त्म हो चुका है अगर आपने उसको आंखों के सामने से हटा दिया है। लेकिन जब वो बच्चा मान लो एक साल का हो जाए तो एक साल का होते होते आप खिलौने को पीछे की तरफ छुपाओगे तो बच्चा उसको पीछे की तरफ आपको ढूंढने के लिए आएगा उस खिलौने को। दैट मीन्स उसके माइंड में ऑब्जेक्ट परमानेंस क्या है, डेवलप हो चुकी है। तो that is the thing. Next, इस स्टेज के अंदर जो बच्चा है वो क्या है, और ज़्यादा रिफ्लेक्सिव होता चला जाता है। उसके जो इंस्टिंक्शनल एक्शंस हैं, पहले तो वो बहुत ज़्यादा कैसे होते हैं, सिंपल होते हैं, जनरल होते हैं, लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होता है ऐसे ऐसे उसके जो इंस्टिंक्शनल एक्शंस हैं, इंस्टिंक्शनल एक्शंस मतलब जैसे सकिंग, लुकिंग, रीचिंग, ग्रेस्पिंग, ठीक है, देखना, पकड़ना, चूसना, पहुंचना, ये सारी चीज़ें क्या है और ज़्यादा स्पेसिफिक होने लगती है वो, और थोड़ा प्रॉब्लम सॉल्विंग की तरफ उसकी इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज़ और थोड़ा थोड़ा वो लैंग्वेज को भी इमिटेट करना, उसको गेन करना शुरू कर देता है। कहाँ तक? At the end of this stage, मतलब दो साल का होते होते। ओके, तो चलिए आगे बात कर लेते हैं six sub stages of sensory motor stage. Sensory motor stage के भी क्या है, छह सब स्टेज होती हैं, उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पर। तो पहला स्टेज है स्टेजेस ऑफ रिफ्लेक्स एक्टिविटीज, जो कि जन्म से लेके एक महीने तक चलती है।
Stages of reflex activities मतलब सहज क्रियाओं की अवस्था तीस दिन तक चलती है। सहज क्रिया मतलब जैसे ही बच्चा पैदा हुआ वो क्या है, कुछ रिफ्लेक्स एक्टिविटीज होती हैं उसकी, उनको क्या है स्कीमा माना, जैसे sucking, looking, reaching, grasping. Okay, देखना, पहुंचना, पकड़ना, चूसना, ये चार रिफ्लेक्सेस होती हैं उसके अंदर जन्म के साथ। ये क्या बायोलॉजिकली इनहेरिटेड होती हैं। कोई आपसे पूछे कहाँ से आती हैं ये जो रिफ्लेक्सेस हैं, दीज आर बायोलॉजिकली इनहेरिटेड, ये कहीं से नहीं सीखी जाती हैं। ओके, सो नेक्स्ट स्टेज है प्राइमरी सर्कुलर रिएक्शंस या प्रमुख वृत्तीय अनुक्रियाओं की अवस्था, एक से लेके चार माह तक ये चलती हैं। तो इसमें क्या होता है, इसमें बच्चे की जो सेंसेशंस हैं और स्कीमाज हैं वो कोऑर्डिनेटेड हो जाती हैं स्टेज में आकर। ओके, सेंसेशंस मतलब वो जो सेंस करता है, संवेदनाएं होती हैं जो उसके अंदर, और उसकी जो स्कीमाज है वो आपस में कोऑर्डिनेट करने लगती हैं, और कोऑर्डिनेशन जब उनके बीच में हो जाता है तो वो किसी भी एक्टिविटी को जो बच्चे करते हैं उसको बार-बार क्या कहते हैं, उसको बार-बार रिपीट करते हैं, और बार-बार रिपीट करने से क्या है, उनको आनंद प्राप्त होता है। फॉर एग्जाम्पल मान लो इस स्टेज पर प्राइमरी सर्कुलर रिएक्शन वाली मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे स्पेसिफिकली, ये जो प्राइमरी सर्कुलर रिएक्शंस वाली जो स्टेज है, इस स्टेज पर आकर अगर मान लो जो बच्चा है वो थंब को सक करना स्टार्ट कर देता है, अंगूठा चूसना स्टार्ट कर देता है, उसको क्या है प्लेजर फील होता है, मज़ा आता है, और फिर वह उसको कंटिन्यू रखेगा, ठीक है ना। तो यहाँ से आप समझ सकते हो कि बच्चों को किस प्रकार से हैबिट हो जाती होगी अंगूठा चूसने की। अगर एक से चार महीने के बीच में उसने अंगूठा चूसने की आदत बना ली है तो वो क्या है, आसानी से छूटती नहीं है। ये हो गया प्राइमरी सर्कुलर रिएक्शंस। यहाँ पे बच्चा क्या है, बार-बार एक्टिविटीज़ को क्या रिपीट करता है, उसको उससे प्लेजर मिलता है, खुशी मिलती है। जो नेक्स्ट स्टेज है वो है सेकेंडरी सर्कुलर रिएक्शंस, जो कि चार से लेके आठ महीने तक चलती है। क्या है, सेकेंडरी सर्कुलर रिएक्शंस, गौण वृत्तीय अनुक्रियाओं की अवस्था। और इस स्टेज में क्या होता है, जो बच्चा है he become more focused on the doing actions. क्या है, एक्शंस करने में, कार्य करने में, प्रतिक्रियाएं करने में ज़्यादा फोकस करने लगता है। और, और वह क्यों करता है, क्योंकि दूसरों से, सामने वाले उसके जो पेरेंट्स हैं उनसे क्या है, उनको रिस्पॉन्स मिले। That is the thing. Okay, For example, they put their things in their mouth and repeat the same action with many objects. क्या है, मान लो कोई चीज़ को वो अपने मुंह के अंदर डालते हैं और फिर उसी चीज़ को हर ऑब्जेक्ट के साथ वो करने की कोशिश करते हैं, जैसा कि किसमें होता है, एसिमिलेशन के उसमें होता है। ठीक है, तो नेक्स्ट स्टेज की तरफ बढ़ते हैं, that is coordination of reaction, आठ से लेके बारह महीने। ठीक है ना, आप देख रहे होंगे जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता चला, चला जा रहा है, उसके जो रिस्पॉन्सेज हैं जनरल टू स्पेसिफिक होते जा रहे हैं, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स होते चले जा रहे हैं। ठीक है ना, सरल से जटिल की ओर वो क्या है, बढ़ रहा है। कोऑर्डिनेशन ऑफ रिएक्शन मतलब गौन स्कीमेटा की समन्वय की अवस्था आठ से लेके बारह महीने तक ये चलती है। इस स्टेज में क्या होता है, जो बच्चा है वो गोल और मीन्स के बीच में डिफरेंस करना सीख जाता है, गोल डायरेक्टेड हो जाता है थोड़ा सा। ठीक है ना, वो जनरलाइज करने की सोच, वो चीज़ों को जैसे सीखता है ना, अकोमोडेट करने की कोशिश करता है। अकोमोडेट मतलब एक सिचुएशन को वो दूसरी सिचुएशन में उसको हम एसिमुलेट कह सकते हैं वैसे, और अकोमोडेट में क्या है, न्यू, न्यू स्कीमाज को वो जनरेट करने लगता है, और एक लर्निंग को, एक नॉलेज को दूसरी सिचुएशन में उसको क्या है, अप्लाई करने की कोशिश करता है। So that is the thing. और पांचवी जो स्टेज है उसको कहते हैं टर्शरी सर्कुलर रिएक्शंस, बारह से लेकर अठारह महीने के बीच में चलती है। इस स्टेज को ट्रायल एंड एरर क्या कहते हैं, ट्रायल एंड एरर की स्टेज भी कहते हैं। ट्रायल एंड एरर की स्टेज में क्या होता है, इस स्टेज के अंदर जो बच्चा गलतियां करता है, सीखता है, बार-बार गलतियां करता है, गलतियां करने से क्या है वो फिर सीखता है। तो चिल्ड्रन क्या है, वो अपने आसपास के दुनिया को और ज़्यादा एक्सप्लोर करते हैं, मिस्टेक्स करते हैं, मिस्टेक्स को बार-बार रिपीट करते हैं, और यह स्टेज उनके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है, क्योंकि इस स्टेज में ही क्या है वो ज़्यादा कॉन्फिडेंट होते हैं। इस स्टेज में ही इनिशिएटिव्स करते हैं, चीज़ों को करते हैं, सीखते हैं, और वो एक्टिविटीज़ को रिपीट करते हैं just because to gain the attention from their care giver. उनके जो पेरेंट्स हैं, अभिभावक हैं, उनसे क्या है, अटेंशन गेन करने की कोशिश करते हैं। ये चीज़ कहाँ होती है, इसको ध्यान रखना है। टर्शरी सर्कुलर रिएक्शन, इसको ट्रायल एंड एरर, ये जो वर्ड है ये स्पेसिफिकली यहाँ पे ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है अर्ली रिप्रेजेंटेशनल थॉट, अठारह से लेके चौबीस महीने, मतलब दो साल। ये क्या है, sensory motor stage की लास्ट स्टेज है। यहाँ पर क्या होता है, इसको हिंदी में कहते हैं मानसिक सहयोग द्वारा नए साधनों की खोज की अवस्था।
इस स्टेज में आकर बच्चे और ज़्यादा फोकस हो जाते हैं मेंटल एक्टिविटीज़ पे। वहाँ पे क्या है, मोटर एक्टिविटीज़ पे, एक्शंस पे ज़्यादा फोकस करता है उसका। लेकिन यहाँ पर धीरे धीरे उसका माइंड डेवलप हो रहा है, उसके माइंड के अंदर न्यू न्यू स्कीमाज ऐड हो चुके हैं, बहुत सारी स्कीमाज को उसने अकोमोडेट किया है। अकोमोडेट करने के बाद अब क्या है, मेंटल एक्टिविटीज़ पे ज़्यादा फोकस हो रहा है, क्योंकि थोड़ा थोड़ा उसने लैंग्वेज भी सीख लिया है। लेकिन जैसे ही बच्चा पैदा हुआ तो उसके पास लैंग्वेज नहीं थी, लेकिन अब क्या है, वो क्या है, उसने लैंग्वेज भी सीख ली है। तो इसलिए उसका ज़्यादा फोकस कहाँ है, माइंड के, मेंटल एक्टिविटीज़ के ऊपर है, फिजिकल एक्टिविटीज़ के मुकाबले, क्योंकि वो चीज़ों के बारे में सोचना शुरू कर देता है इस स्टेज पर, जिसको हम क्या कहते हैं, अर्ली रिप्रेजेंटेशनल थॉट या मानसिक सहयोग द्वारा नए साधनों की खोज की अवस्था। इस स्टेज पे आकर क्या है, ऑब्जेक्ट परमानेंस आ जाती है भाई। ऑब्जेक्ट परमानेंस मतलब क्या है, चीज़ों को याद रखना, स्मरण शक्ति, मेमोरी, ये चीज़ क्या है, अठारह से चौबीस महीने के बीच में डेवलप होती है अकॉर्डिंग टू पियाजे। और ये क्या है, सेंसरी मोटर की छठी स्टेज है, सब स्टेज के अंदर अर्ली रिप्रेजेंटेशनल थॉट। इसको हमें यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट परमानेंस वाला है, कई बार CTET के अंदर यह क्वेश्चन पूछा गया है, तो यह आपको यह क्या है, याद यहाँ पर रखना है। ओके, और यहाँ पे क्या है, they search for the toy even if it is not in the sight. जैसे फॉर एग्जाम्पल होता क्या है, जैसे मान लो आप बच्चे के सामने खिलौना लेके गए और खिलौना को एकदम कह दिया चिड़िया उड़ और पीछे छुपा लिया, तो बच्चा क्या करेगा, उस खिलौने को आपके पीछे ढूँढने के लिए आएगा। That means उसके अंदर क्या है, मेमोरी क्रिएट हो गई है, एक क्या है, ऑब्जेक्ट परमानेंस उसके अंदर आ गई है। लेकिन एक महीने के बच्चे के साथ अगर आप कैसा करोगे कि चिड़िया उड़, वो तो वास्तव में ही समझ लेगा कि क्या है, उसको वास्तव में ही चिड़िया ले गई है। तो that is the thing. तो इन छह स्टेजों को क्या है आपको अच्छे से याद रखना है। एक बार इनको एक बार रिपीट कर लेते हैं, एक बार रिकैपिचुलेट कर लेते हैं इनको। पहला है stages of reflex activities, second is primary circular reaction, third is secondary circular reaction, fourth is coordination of reaction, five fifth is tertiary circular reactions, और जो सिक्स्थ है वो क्या है, अर्ली रिप्रेजेंटेशनल थॉट। क्या है, अर्ली रिप्रेजेंटेशनल थॉट।
चलिए आगे बात कर लेते हैं questions from the sensory motor stage, इसकी हम बात कर लेते हैं। पहला, what are tertiary circular reaction. जैसा कि मैंने आपको बात किया था, यहाँ पर चार को चार ऑप्शन दे रखे हैं, practical kind of experimentation, complex reflexes, science of attachment relationship and evolve response. तो इसका आंसर होगा प्रैक्टिकल काइंड ऑफ एक्सपेरिमेंटेशन। क्या होगा? प्रैक्टिकल काइंड ऑफ एक्सपेरिमेंटेशन, क्योंकि हमने क्या देखा था टर्सरी सर्कुलर रिएक्शंस में ट्रायल एंड एरर है, एक्सपेरिमेंट करता है, मिस्टेक्स करता है, सीखता है। तो ये जो यहाँ पे ऑप्शन है प्रैक्टिकल काइंड्स ऑफ एक्सपेरिमेंटेशन, ये यहाँ पे क्या है, सही होगा। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। अब पूछ रहा है किस सब स्टेज में आकर सेंसरी मोटर की किस सब स्टेज में क्या है टर्शरी सर्कुलर रिएक्शंस। जबकि जैसा कि आपने ऊपर की तरफ देखा पांचवी सब स्टेज के अंदर कौन सी स्टेज आती है, टर्शरी सर्कुलर रिएक्शंस किस स्टेज में आती हैं, फिफ्थ स्टेज के अंदर यह आती है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। जीन पियाजे ने पांचवी स्टेज में, पांचवी सब स्टेज में सेंसरी मोटर की जो पांचवी सब स्टेज है टर्सरी सर्कुलर रिएक्शंस, उसको क्या कहा गया है, लिटिल साइंटिस्ट उसको कहा है। लिटिल साइंटिस्ट क्यों? क्योंकि वो एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, ट्रायल एंड एरर करते हैं, सीखते हैं, तो इसलिए उनको क्या है, लिटिल साइंटिस्ट का नाम, उनकी संज्ञा उन्हें दी है। Next question, which one of the is not the something that appears in sub stage 6 of the sensory motor intelligence. देखो इमिट, डेफर्ड इमिटेशन ये नहीं है, ऑब्जेक्ट परमानेंस होता है, मतलब डेफर्ड इमिटेशन भी होता है, ऑब्जेक्ट परमानेंस भी होता है, प्रीटेंड प्ले भी होता है, लेकिन कंजर्वेशन ऑफ लिक्विड नहीं होता है। तो इसका आंसर क्या होगा, कंजर्वेशन ऑफ लिक्विड। कंजर्वेशन की जो स्टेज है वो बाद में आती है। तो आगे बढ़ते हैं। Which is the best metaphor of language acquisition, that is language is constructed. Well, language is socially constructed. Okay, आगे बढ़ते हैं। होलोफ्रास्टिक स्पीच क्या होता है, utterances of a single word, जो कि बच्चों के, अ, sensory motor stage के अंदर ही कैरेक्टरिस्टिक होता है। होलोफ्रास्टिक का मैं आपको मतलब बता दूं, इसके अंदर क्या है, बच्चा सिंगल वर्ड्स को अटर करता है, सिंगल वर्ड्स को बोलता है, उसको क्या बोलते हैं हम, होलोफ्रास्टिक स्पीच कहते हैं। और होलोफ्रास्टिक स्पीच का अगर ऑप्शन आ जाता है कौन सी स्टेज में देखने को मिलता है, तो आप ऑप्शन लगा सकते हैं sensory motor stage के अंदर। आगे बढ़ते हैं। At what age does there often begin a rapid growth in a child's of vocabulary? Vocabulary 18 महीने, मतलब मैंने आपको बताया था जो लास्ट स्टेज है उसके अंदर लैंग्वेज का डेवलपमेंट बहुत रैपिड होता है, तो 18 महीने इसका क्या है, सही आंसर है। अगला स्टेज, अगला जो क्वेश्चन है वो है in what activity do we see the toddlers understanding of material representation. और इसका आंसर होगा ड्राइंग, क्योंकि ड्राइंग के द्वारा ही जो बच्चा है, जो टोडलर है, वो क्या है, अपनी मटेरियल रिप्रेजेंटेशन को दिखा सकता है। ओके, आगे यहाँ पर हम वीडियो को अब एंड करते हैं और इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आगे मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो के साथ, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं प्री ऑपरेशनल स्टेज, जो कि PIAGET THEORY की सेकंड स्टेज है। और प्री ऑपरेशनल स्टेज के अंदर उसमें क्या-क्या उसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और किस कौन-कौन से क्वेश्चंस वहाँ से उठाए जाते हैं CTET के अंदर, HTET, UPTET या कोई भी आपका एग्ज़ाम हो। ओके, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ क्या करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को SUBSCRIBE करें। चैनल का नाम है EduFact Learning. ओके, तो do subscribe EduFact Learning, like my video, comment and share. और ये जो वीडियो है उनके लिए हेल्पफुल है जो टीचिंग एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हों, चाहे CTET हो, HTET हो, UPTET हो। अगर आपको कोई भी डाउट आता है कहीं से भी, अगर आप चाहते हैं मैं किन्हीं और टॉपिक्स के बारे में वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट बॉक्स में यहाँ पर लिख सकते हैं, या मेरे जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं यहाँ पे दिया गया है, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और जीमेल, यहाँ पे भी क्या है आप कांटेक्ट कर सकते हैं। इन सोशल मीडिया हैंडल्स को आप फॉलो कर सकते हैं। तो आज मैं इस वीडियो के बाद आपसे विदा लेना चाहता हूँ और अब मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much for watching the video.